दोस्तों आज आज आपको बताने वाला हूँ कि para commando कैसे बन सकते हैं full procedure बताओंगा कि एक soldier कैसे बन सकता है para commando मैने आपको जतनी भी वीडियो बहुत ही important commando की और जतनी भी nd की जतनी भी videos है जो कि math की topics है वो इन सब की जो links है वो मैंने description में दे दी है वो जाकर आप देखी बहुत important videos है ठीक है अब ही बताने वाला हूँ the full procedure, the full criteria how to become a para-commando, the para-regiment the para-trooper कैसे बन सकते हैं soldier से लेकि soldier का इसकी बात करूँ तो soldier की जो limit होती है वो age limit होती है वो होती है 17 and half से लेकर 23 साल तक 17 and half से लेकर 23 की मैं कह रहा हूँ जादा हो गया 21 से या फिर 22 तक भी चलती है वोलब साड़े सात्रा से 22 साल तक की जितने भी unmarried unmarried male candidates है male candidates है ठीक है वो इस form को apply कर सकते है ठीक है वो इन form को apply कर सकते है अब बात करते हैं था eligibility eligibility क्या चाहिए कि soldier कौन बन सकता है eligibility चाहिए तो soldier वही बन सकता है उसकी eligibility है कि आपकी 10th pass होने चाहिए वो depend करता है आप कौन से soldier बनते कौन सा exam देते हैं there are three types of soldier exams soldier gd, soldier clerk, soldier technical तो आभी बात करते हैं तीनों exam के बारे में उसमर जाकर उसमें जाकर उसको crack करकर आप कैसे पैरकमांडो बन सकते हैं चली देख लेते हैं देख लेते हैं क्या है procedure दोस्तों ये तीन चीज़े बहुत ही important क्या अगर आप बनना चाहते हैं आपकर सपना है कि मैं पैरकमांडो बनू तो बहुत ही अच्छे से ध्यान से एक एक point बहुत ही आपके लिए ये बहुत ही important होने वाली है वीडियो दोस्तों soldier gd there are three exams how to become a soldier फिर soldier से पैरकमांडो कैसे बनेगे बताँगा soldier बन जाए soldier के लिए तीन exam आपके लिए दे जाते हैं आपके government की तरफ से निकाले जाते है soldier gd, soldier tech, soldier clerk clerk अब हम लोग बात करते हैं इसका procedure देखिए इसका age बताते हैं कि कितनी age चाहिए आपको soldier gd के लिए तो age होती है दोस्तों साइडे सत्रा से लेकर 21 साल साइडे सत्रा से लेकर 21 साल अब बात करते हैं इसके लिए eligibility का है study material हो आप बताएंगे तो मैं आपको जरूर उस पर वीडियो बना दूँआ आप लीचे कमेंटर पर मुझे बता सकते हैं अब बात दरते हैं soldier tech के लिए soldier tech के लिए जो age limit होती है वो साइडे सत्रा से तेस साल की होती है सबका अलाग अलाग criteria इसलिए आपको बहुत ध्यान समझना हुआ हर point आप pen लेकर लिखी भी सकते हैं आपको सच में सपना है कि आप चाहते हैं कि पैर कमांडों कैसे बने इसका जो paper होता बहुत सरल होता है पर अब अब अन्डिय की बात करते है आपको कम समय में अच्छी पोस्ट आपको मिल रही है इसलिए आपको बताना चाहता हूँ और इसमें ज़्यादा आपको दुमाख में लगाना बहुत सिंपल कोश्चन्स आते हैं यह हो गया अब सोल्जिक लर्क की बात करें तो उसको age बताऊं आपको तो age होती है साइब 17 से लेकर 30 साइब बिल्कुल जो उसकी होती होती है लेकिन इसमें क्या होता है इसमें आपको अगर LGBT की बात करें तो LGBT में आपको 10th pass प्लस और यहाँ पर आपको LGBT बताऊं यहाँ पर 10th pass चाहिए ठीक है यहाँ पर LGBT की बात करें तो यहाँ पर 10 प्लस 2 चाहिए दोस्तों मतलब 10 भी चाहिए और 12 भी चाहिए विकॉस इस टेक्ट्रेड टेक्निकाई ट्रेड है यह ठीक है और यह सोल्जर के लिए यह चाहिए यह चाहिए अब दोस्तों जैसे ही आप इसका एक्जाम जिसमें 3 सब्जेक्ट आते हैं क्या आता है? GK आती है, Journal Science आती है और Maths आती है, Maths का portion आता है अगर आप इस एक्जाम लोग क्लियर कर लेते हैं फिर उसके बाद क्या प्रोसीजर है चलिए आपको बता देते हैं इसको एक्जाम क्लियर करने के बाद तो अगर आप चाहते हैं कि मैं Soldier का स्लेबस पूरी तरीके से आपको इस ट्रैक्टी जी बताऊं कि आप फस्ट अटेंप पर इक्लियर कर जाएं तो इसके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईए का जैसे ही आप exam clear कर लेते हैं, जैसे ही आप exam clear हो जाता है, आप soldier के लिए बन जाते हैं जब आप soldier, तब आपको क्या करना होगा, देखिए soldier बनने के एक महिने या फर दो महिने बाद, आर्मी खुद आपको रिक्विट करना स्टार्ट करती है, और वो आपके लिए एक निकालती है, तब पैराशूट रेजिमेंट फॉर्म, या फिर समने को नाम से जानते हैं, पैराशूट बटैलियन फॉर्म, ये आपको एक महिने या फर दो महिने के बाद ही, जैसे है soldier की प पर आपका procedure क्या होता है, फिर आपको कुछ है ना, ट्रेलिंग कराई जाएगी, कुछ physically आपको चेक किया जाएगा, आपका mental check-up होगा, आपका physical check-up होगा, बहुत ही अच्छी सरी के बार इकियों से आपका बिल्कुल ये check-up होने वाला है, इस check-up के बाद अगर आप इन मे is a parac training, बहुत ही intense आपका जो, बहुत ही intense आपको दौर से गुजरना पड़ता है दोस्तों, parac training जब आपको बहुत ही, ये कितने होती है, 3.5 years के लिए, ठीक है, 3.5 years के लिए parac training होती है, अगर वो parac training में आप निकल जाते हैं, हार नहीं मानते हैं, लड़ते रहते हैं, जो तो आप बन जाएंगे जाकर paracommando, और आपको मैं बता दूँ, paracommando की जो training होती है, वो होती है दोस्तों, बैल गाओं में, और ये कहां पर है, जोस्तों, ये है करनाटका में, ठीक है, ये है करनाटका में, जाकर आपकी वहाँ पर training होगी, और training के बाद आपको post मिल तो प्लीज मुझे नीचे बिल्कुर हिजकिये करें, मैं आपके जरूर कमेंट पढ़ता हूँ, जब टैम मिलता है तब पढ़ता हूँ, और पढ़ता जरूर हो, और reply भी देता हूँ दोस्तों, तो तरली दोस्तों, अगर आपको कोई आपको प्रोब्रम कुछ भी नहीं सम नहीं किया, just hit the bell icon for the latest updates and thank you so much, thank you.